किसान भाइयों, आज हम बताने वाले हैं कि यदि आप मूंगफली की फसल की बुवाई कर रहे हैं तो उपज बढ़ाने के लिए आप प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर का स्प्रे कब करें, कितने दिनों बाद करें, कितनी दवाई ले जड़ों ज्यादा से ज्यादा बने बने मूंगफली का विकास हो और उत्पादन में बढ़ोतरी करने के लिए आप सिजेंटा कंपनी का कल्टार नहीं तो आप paclobutrazol 23 परसेंट एस फॉर्म में आता है, वह यूज कर सकते हैं। यह एक सिस्टमैटिक प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर है, साथ में फंगिसाइड भी है। जब आपकी मूंगफली 45 से 50 दिन की हो तब इसका स्प्रे करें। दूसरा, पूरे खेत में मूंगफली के नीचे मिट्टी ना दिखे तब स्प्रे करें। इसका माप आप एक एकड़ में सत्तर से ऐसी एमएल रखना चाहिए, तब अच्छा रिजल्ट मिलेगा। और एक खास बात किसान साथियों, यहीं पर ही गलती कर बैठते हैं कि खेत में नमी होनी आवश्यक है, नहीं तो आप ड्रिप इरिगेशन से या फ्लड से पानी देने के बाद ही स्प्रे करें। इससे आपका मूंगफली का ग्रोथ ऊपर से रोक जाएगा और नीचे फूलों की संख्या बढ़ेगी और जड़ें मजबूत होगी, मूंगफली की उत्पादन में बढ़ोतरी होगी। 300 ml का मार्केट प्राइस 1500 से 1600 में मिलेगी। यदि दोस्तों वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो लाइक करो, चैनल सब्सक्राइब करो। धन्यवाद।